नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living चैनल पे और भाई जो आज का हमारा प्लांट है वो गर्मियों का बेहद खूबसूरत प्लांट है और आप इसको एज ए Home decor भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी इस तरह से कोई स्टैंड्स हैं उनमें आप लगा सकते हो या hanging basket अगर आपने लटका रखी है तो उनमें भी आप इसको लगा सकते हो या फिर छोटे-छोटे गमलों में भी आप इसको लगा के अपना शौक पूरा कर सकते हो। तो ये है दोस्तों baby sunrose के प्लांट और baby sunrose दोस्तों एक सुकुलेंट फैमिली का प्लांट है। सनरोज इसलिए बोलते हैं क्योंकि छोटे-छोटे से फूल इस पे खिलते हैं और मेरे पास जो ये कलर है इस पे आते हैं भाई टमाटरी रेड कलर है और एक लाइट सा ऑरेंज कलर है। तो इस तरह के दो कलर है मेरे पास। तो इसमें दोस्तों और भी कलर आते होंगे तो वो आप देख लेना, लेकिन प्लांट बहुत खूबसूरत है, भले ही इसमें फूल आए ना आए लेकिन ये बहुत सुंदर लगता है basket वगैरह में लगा हुआ या इस तरह से आपके कोई स्टैंड है तो इसमें लगा हुआ। और जितना सुंदर ये प्लांट है इसको लगाना भी उतना ही आसान है। जैसे कि हम आम सुकुलेंट फैमिली के प्लांट लगाते हैं ना, जैसे अब यही देख लो, एक दो दिन पहले मैंने वो पर्सलेन लगा के दिखाए थे। तो इसी तरीके से इसकी जो आपको ओवर ग्रोथ वाली कटिंग लगती है उसको आप काट के फेंके नहीं, क्योंकि सुकुलेंट्स को दोस्तों हम जितना का, काटते छाटते हैं ना उतनी ही ज़्यादा उनकी ग्रोथ भी अच्छी होती है। और दूसरा जो उनकी स्टेम्स हम काटते हैं अच्छी शेप देने के लिए, तो उन स्टेम्स को भी आपने फेंकना नहीं है। उन स्टेम्स को भी अगर आप उगा लेते हो तो आपके बहुत सारे प्लांट बन जाते हैं। तो भाई अभी मैंने तो कुछ दिन पहले कई लगाए थे यहाँ से काट काट के, तो अभी तो यहाँ काटने लायक कुछ है नहीं। तो अगर आप इसको लगाना चाहते हो तो कहीं से भी अगर आपको ये प्लांट दिखता है, इसकी दो चार स्टेम ले आओ और बड़े आसानी से लग जाती हैं। बस नीचे से दो चार पत्ती हटा दो जो आपने सॉइल के अंदर दबानी है, और बाकी बस फिर ज़्यादा पानी नहीं देना इसको। और अब आप पूछोगे सनलाइट, सनलाइट चाहिए ही होती है इनको, क्योंकि मेरे तो जितने भी ये baby sunrose लगे हुए हैं ना, इनको खूब सनलाइट मिलती है और सनलाइट में अच्छे रहते हैं ये, ग्रोथ भी इनकी अच्छी होती है। तो इसको जब भी आप लगाओ तो अच्छी खासी जगह पे ऐसी पे लगाना जहाँ पे अच्छी खासी धूप आती हो, अच्छी हवा जो क्रॉस होती हो वहाँ से, तब भी बड़ा फर्क पड़ता है इन पे। और तीसरा भाई इसकी कटाई छटाई बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जो इसकी स्टेम्स है ना ये खूब नीचे तक लटक जाती हैं। और hanging basket में इसलिए कह रही हूँ, hanging basket में जब भी हम लगाते हैं तो हम ये चाहते हैं कि कोई ऐसा प्लांट लगाएँ जो कि हमारी basket को जल्दी से कवर कर ले। तो ये प्लांट उनमें से ही है, बहुत जल्दी ये hanging basket को कवर भी कर लेगा। आपकी hanging basket दिखाई तक भी नहीं देगी कि कहाँ आपने इस पौधे को लगा रखा है। तो इतना जल्दी ग्रो करता है ये। और जब इसकी स्टेम जो है hanging basket से नीचे लटकती है तो, तो और भी खूबसूरत लगती है।
और पिछली भी कई वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि जो मेरी hanging basket लगी हुई थी, उनमें किस तरीके से प्लांट नीचे तक लटक रहे थे बिल्कुल। और बस फिर जो स्टेम मैं काटती थी, उनसे नए नए प्लांट और बना देती थी या किसी को दे देती थी जिसके पास नहीं है ये। तो कई बार ऐसा होता है ना, नर्सरी में भी मिलना रेयर सा हो जाता है, लेकिन जिसके पास ज़्यादा मात्रा में हो जाते हैं तो उसको लगता है कि भाई आम सा ही है ये, लेकिन जब जिसके पास नहीं होते ना, उसके लिए बड़ी सर्च का हो जाता है ये काम कि कहाँ से मिलेगा ये पौधा। तो बस मैं भी वही शुरुआत में काफ़ी साल पहले नर्सरी से ही छोटा सा पौधा इसका लेके आई थी और फिर मैंने इससे बहुत सारे प्लांट बनाए। तो इतना इजी टू ग्रो प्लांट है ये कि अगर आपके पास नहीं भी है या आसपास भी नहीं है तो आप नर्सरी वाले को बोलो, अगर उसके पास नहीं है तो वो मंगा के देगा, है तो फिर आप एक बार ले आओ। और फिर तो भैया आप इसकी स्टेम काट काट के, जैसे हम परसलिन और पोर्चुलाका की कटिंग लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आप इसकी कटिंग लगा लोगे। तो अब आते हैं भाई इसके रख रखाव पे बात। तो मट्टी भाई इसकी आपने पोरस रखनी है, जैसे हम सारे सुकुलेंट फैमिली के Plants की मट्टी रखते ही हैं, ताकि <clears throat> जो इसका प्लांट है वो अच्छे से फैले चारों तरफ़। रूट तो कोई इसकी इतनी ज़्यादा गहरी नहीं होती, लेकिन अगर हम अच्छी पोरस मट्टी में इनको लगाते हैं ना, सॉफ्ट मट्टी में लगाते हैं ये समझ लो, तो फिर ये खूब अच्छे से फैलते हैं चारों तरफ़। और हार्ड अगर मट्टी हो जाती है तो देखो फिर प्लांट का ना थोड़ा सा फैलना मुश्किल हो जाता है। तो वो आप देख के लगाओ जरा इसको कि ये मट्टी अच्छी पोरस हो और पानी कम देर रुके। कई बार ऐसा होता है कि अगर मट्टी हमारी चिकनी भी होती है, हार्ड होती है, तो पानी ज़्यादा देर रुकने से भी इसके प्लांट गल जाते हैं, क्योंकि इसमें ऑलरेडी इतना मॉइस्चर होता है और गल गल के फिर क्या होता है पता नहीं लगता एकदम से, और फिर इसकी डंडियाँ सारी गलनी शुरू हो जाती हैं, फिर संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसको। तो पहले से ही आप इसकी सोइल जब बनाए ना तो ये ध्यान रखें कि मट्टी आपकी बिल्कुल पोरस हो, हल्का सा मॉइस्चर बस मट्टी में होना चाहिए, ये भी नहीं कि बिल्कुल ड्राई हो। जैसे सुकुलेंट फैमिली के प्लांट होते हैं, एकदम से मट्टी बिल्कुल ड्राई हो जाती है तब भी ये लटक जाते हैं, एकदम दिखा देते हैं कि हाँ हमें पानी की ज़रूरत है। और ज़्यादा अगर डेली आप दोगे, मट्टी भी गिल्ली है फिर भी आप दिए चले जा रहे हो, तब भाई इसके प्लांट गलने शुरू हो जाएँगे। वो तो हर सुकुलेंट के गलने शुरू हो जाते हैं क्योंकि इनमें ऑलरेडी इतना मॉइस्चर होता है। लेकिन फिर भी सॉइल थोड़ी सी मॉइस्ट होनी चाहिए, सूखी भी ना हो, ज़्यादा गिल्ली भी ना हो। तो ये है भाई इसका रख रखाव। और जैसा कि मैंने बताया धूप में तो मैंने रख ही रखे हैं और खूब अच्छे चल रहे हैं। और हमेशा से मुझे नहीं लगता मैंने कभी छाया में भी रखे होंगे, हमेशा से धूप में ही रही हैं प्लांट। तो जहाँ मर्जी रख लो इनको, पार्शियल सन, सनलाइट में भी अच्छे चल जाते हैं ये और धूप में भी अच्छे चल जाते हैं। तो बस ये आपने देखना, आपने इसको कहाँ लगाना है, hanging basket में लगाओ या ऐसे डेकोरेशन के लिए लगाओ, या फिर छोटे छोटे आपके शैलो पॉट्स होते हैं ना, क्योंकि मट्टी की इसको इतनी ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं। कई बार हमारे शैलो गमले रखे होते हैं और कई बार कुछ पैकिंग का सामान ही ऐसा आ जाता है कि ज़्यादा मट्टी भी नहीं आती उसमें तो ऐसे ऐसे गमलों में आप इसको बिल्कुल आराम से लगा सकते हो। और किसी भी सुकुलेंट को दोस्तों ज़्यादा कोई सोइल की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। बहुत हल्की फुल्की सी सोइल में चल जाते हैं ये और दिखने में भी खूबसूरत इसलिए लगते हैं क्योंकि बाहर की तरफ़ जो इनकी ग्रोथ होती है ना, वो ज़्यादा होती है बजाय कि रूट लेवल पे ग्रोथ हो। तो मट्टी के जो अंदर है ना, इनकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं होती। बस मट्टी से तो ये नीचे अपनी हल्की हल्की जड़ें फैलाते रहते हैं स्टेम्स निकालने के लिए तो बाहर की तरफ़ ये ज़्यादा फैलते हैं। तो बस जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जैसे हम पर्सलेन की ग्रोथ को बढ़ाते हैं ना, कटाई छटाई कर करके कर करके, और जो उनकी स्टेम निकलती है उनको भी हम नए नए प्लांट को बनाने में यूज़ करते रहते हैं। सेम इसके साथ भी वही है। तो जो नई नई स्टेम काटते हैं हम इस तरीके से, उनसे हम नए प्लांट बना लेते हैं, और जो पिछले कटे हुए होते हैं वो अच्छे से ग्रो करते ही रहते हैं। तो बिल्कुल आप इसको इसी तरीके से लगाओ, बहुत सुंदर लगते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बार बार सीजनल प्लांट लगाना पसंद नहीं होता, सोचते हैं कि बार लगा दिया बहुत है, बस डेकोरेशन के लिए ये basket भरी होनी चाहिए, जिस गमले में लगा दिया लगा दिया, तो उनके लिए तो वही बेस्ट प्लांट है ये। तो लगाओ, और फिर जब इस पे छोटे छोटे फूल आएँगे ना, वो तो और भी सुंदर लगते हैं। तो बस यही था आज का आपका प्लांट Baby sunrose का। गर्मियों का बहुत सुंदर पौधा है भाई ये। जैसे आपके फूलों वाले सुकुलेंट्स है ना, पर्सलेन और पोर्चुलाका के सेम वैसा ही एवरग्रीन प्लांट है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, अपने जैसे लोगों को शेयर भी किया करो, और जिसको ज़्यादा ही अच्छी लगती है भी वो सब्सक्राइब कर लिया करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से वीडियो के साथ। Thank you very much, take care.